Hi guys, question bank craft में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अपनी कंप्लीट janmashtmi झांकी Decoration प्लस Celebration की सारी पिक्चर्स और सारे वीडियोस। तो चलिए फिर राधे राधे बोलते हुए शुरू करते हैं। आप लोग भी कमेंट सेक्शन में राधे राधे ज़रूर लिखिएगा। सबसे पहले मैंने सजाया था बहुत ही प्यारा सा vrindavan गांव। तो ये वो वाली झांकी है जिसमें हमारे गोकुलवासी अपना सारा सामान लेके अपनी गायों के साथ vrindavan की ओर जा रहे हैं। सब कुछ काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है। और इसी के पास मैंने बनाई एक छोटी सी गौशाला और साथ में है ये बहुत ही प्यारी सी गोपी और इसके पीछे मैंने लगाया है अपना बहुत ही प्यारा सा रियलिस्टिक दिखने वाला कदम का पेड़। पास में ये है हैंड पंप और कुआं। इन दोनों चीज़ों को मैंने एक ही जगह पे सेट कर दिया है और मेरे हाथों से बनी हुई गोपियाँ भी मैंने यहाँ पे लगाई है। ये एक हमारा नंद महल है जिसमें मैंने पालना बनाया था, उसमें हमारे छोटे से नन्हे से कान्हा जी झूल रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए ये सो रहे हैं, मैं इनको झुला के भी दिखा रही हूँ आपको। ये सारी चीज़ें जितनी भी मैंने इस साल की सीरीज़ में आपको बनानी सिखाई थी आप सबको बहुत पसंद आई। ये एक है चारपाई जिस पे भी मैंने अपना एक डिजिटल कटआउट जो डिज़ाइन था उसी को यहाँ पे बिठा दिया है लेडी को। ये vrindavan का हमारा बाज़ार है जिसमें ये साड़ियाँ बेच रही हैं और वो पास वाली सब्जियाँ बेच रहे हैं। ये मैंने बहुत सारी झोंपड़ियाँ भी यहाँ पे बना के लगाई हैं छोटी-छोटी और उनके आगे गोपियों को रखा है। सब कुछ जो है वो काफ़ी ज़्यादा सुंदर है। और ये सब्जियाँ भी जो आप छोटी-छोटी देख रहे हैं ये मैंने खुद अपने हाथों से बनाई है। और मुझे इसमें जो पत्ता गोभी है, जो कैबेज है, वो बहुत ज़्यादा पसंद आती है क्योंकि बहुत रियलिस्टिक दिखती है। अब इसके अलावा यहाँ पे मैंने नेस्टिंग डॉल्स का भी यूज़ किया है जिनको मैंने कुछ टाइम पहले ही ख़रीदा हुआ है और आप सबने मुझे इनको कई बार देखा है डेकोरेशन में अलग-अलग तरीके से यूज़ करते हुए, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा काम आती है और बहुत गोपियों वाला इस पर लुक भी आता है, एकदम सुंदर और प्यारा सा। पास में मैंने ये झरना लगाया है और इसमें बहुत सारे जो ग्वाले हैं उनको खड़ा किया है। ये है सुंदर सी गौशाला और ये है कान्हा जी बांसुरी बजाते हुए। सब कुछ काफ़ी ज़्यादा प्यारा लग रहा है, बहुत ही सुंदर लग रहा है। आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो मैं ना क्या करती हूँ, हर साल janmashtmi पे अपने घर के अलग-अलग पोर्शंस में डेकोरेशन करती हूँ। तो ये जो है सबसे बड़ा वाला पार्ट है, इसके अंदर मैं पूरा गांव या फिर यूजुअली फूल बंगला, झूला, इन सब का डेकोरेशन करना पसंद करती हूँ। इसके अलावा ये मेरा वो टेबल है जहाँ पे हमने कान्हा जी का जन्मदिन मनाया था, जो गांव के थोड़ा पास ही मैंने ये टेबल लगाई हुई है। यहाँ पे मैंने अपने बनाई हुई पेंटिंग्स भी रखी है, ये दोनों पेंटिंग्स मैंने बनाई है। ये मंदिर, झूला सब कुछ मैंने बनाया है जिनको मैंने यहाँ पे रखा। और ये क्या हमारी भोग की थाली जिस पे भी मैंने पेंट किया हुआ है, इसमें पंजीरी, मिश्री, बादाम सब कुछ मैंने रखा हुआ है। कान्हा जी को तिलक करने के लिए रोली वगैरह भी रखी है। और ये क्या हमारे घर का डेकोरेशन का दूसरा पोर्शन जिसमें मैंने कान्हा जी का जन्म स्थान बनाया है। सबसे पहले हाथों से बनी हुई जेल है, आगे ये सोए हुए सिपाही है, अंदर हमने देवकी मैया को बिठा रखा है। लाइट्स भी मैंने अंदर वो बैटरी ऑपरेटेड वाली डाली है ताकि एक अलग ही रोशनी इसके अंदर दिखे। और मैंने जो ये जेल बनाई थी ना, ऊपर पूरा पत्थर वाला इफेक्ट देके मुझे बहुत पसंद है। ये क्या हमारी यमुना नदी और ये क्या हमारे वासुदेव जी जो कान्हा जी को लेके जा रहे हैं नंद जी के पास। ये भी बहुत ही रियल और बहुत सुंदर दिखता है। मैंने इसमें ना ये बादल भी ऐड किए थे वो बारिश वाला इफेक्ट देने के लिए।
इसके पास मैंने यहाँ पे ये इस तरीके के जो हमारे म्यूजिशियंस हैं इंस्ट्रूमेंट बजाते हुए ये भी रखे हैं। इनको मैंने क्यों रखा है, क्योंकि हमारे कान्हा जी का जन्मोत्सव है तो Celebration तो हो ही रहा होगा, तो वो ही देख के मैंने इनको लगाया है ताकि पास में ही ये कुछ इस टाइप का दिखे। और ये मैंने यहाँ पे झोंपड़ी, हाथों से बनी हुई गोपियाँ, टेबल चेयर सब कुछ लगाया है। टेबल चेयर मुझे बड़ा पसंद है, मैंने कार्डबोर्ड से बनाया था। इसके बैकड्रॉप के लिए मैंने दो इस टाइप की कंट्रास्ट में जाती हुई साड़ीज़ का यूज़ किया है और ये बड़े बल्ब वाली लाइट्स मैंने लगाई है। जैसे जो हमारी जन्म स्थान वाली सजावट होती है ना, अलग से जो जेल वगैरह वाला एरिया होता है, उसमें अगर लाइटिंग थोड़ी सी डिम हो, इसके अलावा उसमें अलग से ऐसे करके कुछ रोशनी निकल रही हो तो बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है। अब मैंने काफ़ी सारे पिक्चर्स भी क्लिक किए थे जिनको मैं बीच बीच में इंसर्ट कर रही हूँ ताकि आप एक एक चीज़ को अच्छे से देख पाओ। वैसे ना मुझे ये ज़रूर बताना कि आप लोगों ने कैसे सब कुछ सेलिब्रेट किया, क्या-क्या डेकोरेशन किया। डेकोरेशन के पिक्स आप लोग मुझे मेरे इंस्टाग्राम पे सेंड कर सकते हो। मेरा इंस्टा हैंडल है काव्यास क्रिएटिव आउटलेट, लिंक है वैसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से भी आप देख सकते हो। अब ये कान्हा जी का हमने अलग से बनाया है टॉय एरिया, जिसमें सारे के सारे टॉयज़ को मैंने रखा है। ये हमने एक रोड बनाई थी बजरी का बेस लगाते हुए। ये है मटकी, बांसुरी, टॉय रूम बनाया है अपने कान्हा जी का पूरा, जिसमें सिंहासन भी रखा हुआ है ताकि वो यहाँ पे बैठ के खेल सके। गाइज़ ये जो टॉय एरिया वाला जो पोर्शन है ना, इसको डेकोरेट करने में मेरी भाई ने मेरी बहुत ज़्यादा हेल्प करी, क्योंकि उसी दिन अभी हमारे एग्ज़ाम्स चल रहे हैं तो मैं स्कूल से एग्ज़ाम पूरा अपना दे के वापस घर पे आके ये सारा काम करती हूँ, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा मैं थक जाती थी एग्ज़ाम्स की वजह से, तो टाइम लग जाता था। तो उसने मेरी बहुत हेल्प करी इस प्यारी डेकोरेशन को कंप्लीट करने में। तो बस गाइज़ यही था आज का छोटा सा वीडियो जो मुझे आप सबके साथ शेयर करना था। उम्मीद है आपको सब कुछ पसंद आया होगा। इस बार की हमारी सीरीज़ फॉलो करके आपने भी कान्हा जी के लिए बहुत कुछ सजाया होगा। और ट्रस्ट मी गाइज़, जितनी धमाकेदार हमारी janmashtmi की सीरीज़ थी ना, उतनी ही आगे के सारे फेस्टिवल्स के लिए कमाल की वीडियोज़ आने वाली है। So stay tune and subscribe किए बिना तो जाना ही नहीं। Subscribe for more. Bye.